इसलिए बुद्ध को ये कहना कि वो ईश्वर के इस बुद्ध को ये कहना कि ईश्वर के नौवें अवतार हैं, ये बौद्ध धर्म को एक विनाश करने की, नष्ट करने की एक साजिश ब्राह्मणों की थी। इसलिए बौद्ध धर्म का ईश्वर से कोई लेना देना नहीं है, अवतारवाद से कोई लेना देना नहीं है, आत्मा ईश्वर से कोई लेना देना नहीं है, स्वर्ग और नर्क से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर सब मनुष्य समान है। ये बौद्ध धर्म की, बौद्ध धर्म की एक आप कह सकते हो कि ये बौद्ध धर्म का एक बेसिक आधार है।
कि क्या बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए ईश्वर और आत्मा का प्रयोग करना जरूरी है?
पहले मैं आपके चैनल, आपके चैनल का मैं, मैं आपका और आपका धन्यवाद करता हूँ, आपके और आपके चैनल का। धर्म दो प्रकार के होते हैं। एक वो धर्म होता है जो ईश्वर को मानता नहीं है, एक वो धर्म होता है जो ईश्वर को मानता है। ईश्वर को न मानने वाले धर्म में बौद्ध धर्म है, और जिसको आप कह सकते हैं कि 24 कैरेट का वो बिल्कुल सोना है, उसमें कोई मिलावट नहीं है। दूसरे धर्म वो हैं जो ईश्वर और आत्मा में, ईश्वर और आत्मा में के सहारे चलते हैं, उनकी बैसाखियों के सहारे चलते हैं और मनुष्य का शोषण करते हैं। और ईश्वर और आत्मा के सहारे चलने में आप एक हिंदू धर्म को एक एग्जाम्पल उदाहरण दे सकते हैं आप। लेकिन जहाँ बौद्ध धर्म में ईश्वर की ज़रूरत है, बौद्ध धर्म को ईश्वर की कोई ज़रूरत नहीं है। और बौद्ध धर्म पर एक परखा हुआ धर्म है, आत्मा के लिए कोई स्थान नहीं है। और अनात्मवाद और अनिश्वरवाद दो ऐसे कुल्हाड़े हैं जो हमेशा बौद्ध धर्म में, बौद्ध धर्म में विज्ञान को लाने का काम करते हैं, हमेशा दूर करते हैं। और दूसरा मैं बता दूं कि ईश्वर का कोई भी रोल मनुष्य के, मनुष्य के जीवन में नहीं है। बुद्ध ने ये कहा था कि हमारा जो केंद्र बिंदु है वो सदाचार है, हमारा जो केंद्र बिंदु बौद्ध धर्म में है वो ह्यूमैनिटी है, वो भाईचारा है, वो समानता है, स्वतंत्रता है। लेकिन ईश्वर के सहारे हमारा चलने वाला कोई धर्म नहीं है। इसलिए बौद्ध धर्म में ईश्वर और आत्मा की कोई आवश्यकता नहीं है। आ, ईश्वर का और धम्मकीर्ति एक बहुत बड़े विद्वान हुए, उन्होंने कहा ईश्वर का नाम लेना, गंगा में स्नान कर कर अपने पापों को धोना, वेदों को पढ़कर अपने आप को विद्वान समझना, ये मूर्ख लोगों की उन्होंने निशानी बताई है। और दूसरा यह है कि दिदरोट एक फ्रेंच के फिलोसफर हैं, उन्होंने दिदरोट ने कहा है, दिदरोट ने कहा है कि मनुष्य को, मनुष्य को जो ईश्वर है वो एक शोषण, एक इंस्ट्रूमेंट की तरह प्रयोग किया जाता है ताकि मनुष्य का एक शोषण हो सके। इसलिए किसी भी हालात में, किसी भी हालात में मनुष्य के जीवन में ईश्वर का कोई रोल नहीं है। मूर्ख लोगों ने, चतुर लोगों ने, दुष्ट लोगों ने आदमी के शोषण के लिए ईश्वर का प्रयोग किया है। और God is an instrument which is the used for the exploitation of poor. और ईश्वर को एक ऐसा यंत्र है जो मनुष्य के शोषण के लिए प्रयोग किया जाता है। और ईश्वर का कोई ज़रूरत नहीं है, आत्मा का कोई स्थान नहीं है, पुनर्जन्म का बौद्ध धर्म में कोई स्थान नहीं है। और आत्मा एक शरीर से दूसरे शरीर में जाती है, इसका भी बौद्ध धर्म में कोई स्थान नहीं है। बुद्ध का धर्म पूरी तरह वैज्ञानिक है और वो किसी तरह की अंधविश्वास की बैसाखियों पर, ईश्वर या आत्मा के ऊपर उसका कोई भी, कोई उसका कोई लेना देना नहीं है। और आप कह सकते हो कि बुद्ध का जो धर्म है पूर्णतः वैज्ञानिक धर्म है और ईश्वर की ज़रूरत वहाँ होती है जहाँ एक आदमी का शोषण दूसरा आदमी करता है। और मैं आपको बता दूं कि दिदरोट जो फ्रेंच का फिलोसफर है वो बार बार कहता था कि मनुष्य को, मनुष्य बार बार हिंदुस्तान में ईश्वर अवतार ले रहा है क्योंकि वहाँ पर भुखमरी है, वहाँ पर शोषण है, वहाँ पर सामाजिक असमानता है, वहाँ गरीबों का शोषण होता है और स्त्रियों के साथ में बलात्कार और उनका शोषण किया जाता है। इसलिए ईश्वर बार बार यहाँ पर, यहाँ पर अपना, अपना अवतार ले रहा है। इसलिए बुद्ध को ये कहना कि वो ईश्वर के, इस, बुद्ध को ये कहना कि वो ईश्वर के नौवें अवतार हैं, ये बौद्ध धर्म को एक विनाश करने की, नष्ट करने की एक साजिश ब्राह्मणों की थी। इसलिए बौद्ध धर्म का ईश्वर से कोई लेना देना नहीं है, अवतारवाद से कोई लेना देना नहीं है, आत्मा ईश्वर से कोई लेना देना नहीं है, स्वर्ग और नर्क से कोई लेना देना नहीं है। यहाँ पर सब मनुष्य समान है। ये बौद्ध धर्म की, बौद्ध धर्म की एक आप कह सकते हो कि ये बौद्ध धर्म का एक बेसिक आधार है। इसलिए बुद्ध ने कहा कि जिस प्रकार विभिन्न नदियाँ और नाले समुद्र में आकर अपने अस्तित्व को खो देते हैं, उसी प्रकार विभिन्न जाति और धर्मों के लोग बौद्ध धर्म में आकर बौद्ध धर्म के, के अन्याय के नाम से जाने जा सकते हैं, उस जाति और धर्म के नाम से नहीं जाने जाते। इसलिए बौद्ध धर्म का ईश्वर और आत्मा के लिए कोई स्थान नहीं है। और मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूँ कि, कि ईश्वर के सहारे जो लोग चलते हैं वो कभी अपने पैरों पर खड़े नहीं हो पाते, हमेशा उनका शोषण किया जाता है। Thank you very much.
मैं धन्यवाद करना चाहूँगी आई आर सिंह जी का, जिन्होंने हमसे बात की। धन्यवाद सर आपका।
अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन बिल्कुल भी दबाना ना भूलें ताकि सभी लेटेस्ट खबरें पहुंच सकें आप पे सबसे पहले।